RCB के ऊपर टॉप 3 से बाहर जाने का खतरा मंडराया। टॉप 3 के लिए सभी टीमों का समीकरण सामने आया। जी हां, बात करें RCB वर्सेस डीसीबी मुकाबले की तो एक रोचक मुकाबला देखने को मिला। ऋचा घोष की आतिशी अद्भुत अविस्मरणीय अकल्पनीय पारी देखने को मिली, लेकिन भैया आखिरकार यह मुकाबला RCB को एक रनों से हारना पड़ा। हार तो हार होती है, points table पर जीत या हार ही अर्जित होता है गुरु, और इस हार के साथ RCB के ऊपर टॉप 3 से बाहर जाने का खतरा मंडराने लगा है। लेकिन दो टीमों के आगे क्यों लिख गया है, जिस कारण से पूरा समीकरण अब wpl 2024 में साफ हो गया है कि कौन सी टीम कैसे पहुंचेगी, क्योंकि आखिरी स्थान के लिए बस लड़ाई बची है। और आपको बताते चलें कि जो सुखद खबर है wpl के लिए कि RCB, यूपी, गुजरात जायंट्स अभी तक तीन की तीनों टीमें आखिरी स्थान के लिए लड़ाई में बनी हुई हैं। मतलब अब ये जो wpl का संस्करण है 2024 का, वो दिलचस्प बन गया है। wpl 2024 आखिरकार विजेता साबित हो गया। अपने इस रिपोर्ट में हम सभी टीमों के समीकरण की बात करेंगे कि आखिरी स्थान के लिए जो तीन टीमें बची हैं, RCB, यूपी, गुजरात जायंट्स, वो कैसे अपना स्थान बना सकती हैं और किसकी दावेदारी सबसे मजबूत है। इन सभी बातों पर चर्चा करेंगे गुरु। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी व्यूअर से यही आग्रह है, यही अनुरोध है कि अगर आपको हमारे अपडेट्स पसंद आते हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन की घंटी दबाना मत भूलिएगा। वहीं Facebook पेज पे वीडियो देख रहे हो तो Facebook पेज को फॉलो करना भी मत भूलिएगा, वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। ये आपके स्क्रीन पर points table आ गया है। अब इस points table को हम समझ लेते हैं, क्योंकि भैया दो टीमों के आगे क्यों लिख चुका है, बहुत कुछ बताने को रह नहीं गया है। तो आपको बताते चले कि डीसी और एमआई दो ऐसी टीमें हैं जो कि क्वालिफाइड हो चुकी हैं, डीसी टॉप पर आ चुकी है। और यहां पर आपको wpl का जो नियम है उसके हिसाब से जो भी टॉप पर फिनिश करेगी points table में लीग फेज मुकाबले के बाद, वो डायरेक्ट फाइनल खेलेगी। और जो सेकेंड और थर्ड स्थान पर टीमें रहेंगी वो आपस में मुकाबला खेलकर टॉप वाली टीम से फाइनल मुकाबला खेलेगी। ये नियम है। तो अभी टॉप के लिए लड़ाई डीसी वर्सेस एमआई के बीच बनी हुई है। वहीं बात करें RCB टीम की, यूपी टीम की और गुजरात टीम्स की, ये टॉप पर नहीं जा सकती क्योंकि भैया डीसी के 10 पॉइंट हो गए, एमआई के 10 पॉइंट हो गए हैं गुरु। अब ये जो टीमें हैं सिर्फ और सिर्फ 8 पॉइंट ही अर्जित कर सकती हैं। तो ये पहला समीकरण है जो आपको समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं दूसरे समीकरण की कि तीसरे स्थान पर कौन सी टीम कैसे फिनिश कर सकती है। जो कि RCB का आखिरी मुकाबला है वो एमआई से है, यानी कि RCB को अपने दम पर, अब दम भी हम नहीं कहेंगे भैया, RCB को अपने उम्मीदों को अगर जीवंत रखना है तो आर एम आई से आखिरी मुकाबला जीतना होगा। फिर उसके बाद यूपी वर्सेज गुजरात के बीच जो मुकाबला है आखिरी, उस पर नजर डालनी होगी कि यूपी बहुत बड़े अंतर से ना जीते। पहली चीज तो ये RCB के लिए एमआई को हराना, फिर यूपी वर्सेज गुजरात मुकाबले पर नजर रखना कि भैया गुजरात बहुत, अरे यूपी बहुत बड़े अंतर से ना जीते, पहला समीकरण। दूसरा कि अगर ये एमआई से मुकाबला हार जाते हैं तो क्या होगा, एमआई से मुकाबला हार जाते हैं तो इनको मनाना पड़ेगा कि डीसी वर्सेज गुजरात के बीच जो मुकाबला है उसमें डीसी विजेता साबित हो जाए। फिर उसके बाद यूपी वर्सेज गुजरात के बीच जो मुकाबला है उसमें गुजरात मतलब विजेता साबित हो जाए, तब जाकर RCB हारने पर भी टॉप थ्री में क्वालिफाई कर जाएगी। तो ये RCB का समीकरण है, मुझे लग रहा है आपको समझ में आ गया होगा। अब आ जाते हैं गुरु कि यूपी वॉरियर्स कैसे क्वालिफाई करेगी। यूपी वॉरियर्स को क्वालिफाई करना, इनका नेट रन रेट निगेटिव है, तो पहले तो ये प्रे करना पड़ेगा एमआई वर्सेज RCB के मुकाबले में एमआई विजेता साबित हो जाए। एमआई अगर विजेता साबित हो जाती है तो यूपी वर्सेज गुजरात के बीच जो मुकाबला है, अगर वहां पर यूपी वॉरियर्स जीत जाती है तो भैया ये टॉप थ्री में फिनिश कर लेंगे, RCB बाहर हो जाएगी। वहीं दूसरा समीकरण है कि अगर RCB एमआई से जीत जाती है तो यूपी वर्सेज गुजरात मुकाबले में भैया इनको बड़ी जीत अर्जित करनी पड़ेगी। बड़ी जीत या यूं कह सकते हैं अगर RCB जीत जाती है तो लगभग ये बाहर हो जाएंगे, क्योंकि इनका नेट रन रेट बहुत ही निगेटिव है, उतनी बड़ी जीत शायद यूपी गुजरात से ना जीत अर्जित कर पाए। तो ये यूपी वॉरियर्स का समीकरण है। अब वही गुजरात के समीकरण की गुरु बात करें तो गुजरात को दो मुकाबले खेलने हैं, एक मुकाबला इनको खेलना है यूपी से, एक मुकाबला खेलना है डीसी से। अपने दोनों मुकाबले हर हाल में जीतने हैं। फिर उसके बाद अगर ये यूपी को हरा देते हैं तो फिर ये इनको प्रे करना है कि भैया RCB वर्सेस एमआई के मुकाबले में कौन जीते, एमआई जीत जाए, फिर गुजरात अपने दम पे पहुंच जाएगा और हार जाएगा एक भी मुकाबला तो गुजरात के पहुंचने के चांसेस कम हो जाएंगे, क्योंकि इनका नेट रन रेट बहुत ही निगेटिव है। तो छह पॉइंट पे यूपी और गुजरात के पहुंचने के चांसेस कम है। वहीं बात करें छह पॉइंट पे RCB के तो पहुंचने के चांसेस हैं, लेकिन निर्भरता दूसरे टीम के ऊपर करनी पड़ेगी। यह मनाना होगा कि गुजरात डीसी से हार जाए, फिर गुजरात यूपी को हरा दे, तब जाकर RCB पहुंचेगी। तो ये पूरा समीकरण था गुरु। RCB के हमने समीकरण पर नजर डाला, यूपी के समीकरण पर नजर डाला, गुजरात के समीकरण पर नजर डाला, और उम्मीद करता हूं कि आपको यह समीकरण समझ में आ गया होगा। कमेंट सेक्शन में कमेंट दाग दीजिएगा कि RCB, यूपी और गुजरात के बीच जो लड़ाई है गुरु, उसमें कौन टॉप थ्री में अपना स्थान बनाने में सफल होगा। मिलते हैं अगले रिपोर्ट में, तब तक आप अपना ध्यान दें, सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और Cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।